नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं IBN24 NEWS। दोस्तों, इस समय बता दें कि सेक्टर चार में मौजूद हैं हम Karnal के, और मेरे पीछे देख सकते हैं मैं एक ऐसी जगह पर हूं जहां पर गाड़ियों की डेंटम पेंटिंग की जाती है। लेकिन हम यहाँ पर आए क्यों हैं, इसके पीछे एक मकसद है, और मकसद है कि हम किसी की ईमानदारी देखकर यहाँ पहुँचे हैं, क्योंकि आज के समय में आपने देखा है कि ईमानदारी कितनी बच-, बची है लोगों के अंदर। आज लोग किसी का सौ रुपया भी मारने के लिए सोचते हैं कि मैं कैसे इसके पैसे मार लूँ, नए नए तरह के जो है तरीके ढूंढते हैं, कोई फ़ोन पे किसी को लूट रहा है, कोई अनेक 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 तरीकों से जो है पैसे कमाने का प्रयास करता है। लेकिन क्या आपने ऐसे अभी भी कुछ लोग देखे हैं जो आज भी ईमानदारी की मिसाल जो है वो हमारे आगे बनते हैं, और कहीं ना कहीं हमें भी लगता है कि क्या हम भी ऐसा कर सकते हैं या हमें ऐसा करना चाहिए, क्योंकि लोग जो है ईमानदारी की मिसाल तो देते हैं लेकिन कभी बनना नहीं चाहते हैं। तो यहाँ पर हम पहुँचे एक ऐसे शख्स के पास जिनके पास लगभग आज से दो दिन पहले Google Pay के अंदर काफ़ी सारे रुपए काफ़ी सारे रुपए जो हैं वो Google Pay हो जाते हैं, जिसके बाद वो व्यक्ति जो है काफ़ी हैरान होता है। और उसके बाद वो व्यक्ति से हमारी बात हुई और सबसे बड़ी हैरानी की बात कि जिसके पैसे आए वो उसे वापस करना चाहता है, और वो व्यक्ति कोई और नहीं, बता दें इसी डेंटम पेंटिंग की, जो कि आप देख सकते हैं इस दुकान में महज गाड़ियों की डेंटम पेंटिंग करता है वो व्यक्ति। उनसे बात करने का प्रयास करते हैं और Karnal के नज़दीक रहने वाले गांव के वो रहने वाले हैं। तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं वो शख्स हमारे साथ खड़े हैं, तो उनसे बात भी करते हैं क्या उनका नाम है। जी क्या नाम है, कहाँ रहते हो आप?
मेरा बलिंदर नाम है जी और गाँव नरोखेड़ी वाल रहने वाला हूँ जी।
तो ये पैसे कब आए और कितने रुपए आए आपको?
मेरे पास जी उन्नीस तारीख को आए थे पेमेंट जी ये Google Pay से जी, और उनतीस हज़ार सत्तर रुपये मेरे पास आए हैं जी।
हम्म उनतीस हजार सत्तर रुपए आपको शनिवार को आए हैं।
हाँ जी। हाँ जी। तो मेरे पास इनकी कोई कॉल नहीं आई, तो मैंने कल चेक किया अपना अकाउंट जी, तो कल मैंने रात को ही फ़ोन किया इनको, भाई आपके पैसे मेरे खाते में आ गए और अपने पैसे ले जाओ, आप कहाँ के रहने वाले हो?
हम्म अच्छा,
वो बजिद्दा गांव के रहने वाले हैं जी।
तो यानी जब आपको पैसे आए तो उसके दो दिन तक कोई फोन भी नहीं आया?
नहीं, मेरे पास कोई कॉल नहीं आया सर, मैं नहीं किया सर।
कॉल आप ही ने किया? नंबर कैसे अलग मिला?
नंबर Google Pay में उठाया जी मैं।
Google Pay में नंबर जो था उससे आपने कॉल किया।
हाँ जी। हाँ जी।
तो आपसे जब बात हुई तो उन शख्स ने क्या बोला?
उन्होंने कहा है बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने कहा भाई सुबह मिल ले, मेरा नंबर सेव कर लो। वो बोले जी नंबर सेव करने की क्या ज़रूरत है, आपने इतनी ईमानदारी दिखाई, मैं सुबह आऊँगा और ले जाऊँगा।
हाँ हाँ। तो आपने उनसे पूछा कि आपने दो दिन तक कॉल क्यों नहीं किया मुझे? पूछा था?
नहीं नहीं सर, मैंने कुछ नहीं पूछा, मैंने मैंने चेक ही नहीं किया सर, मैंने चेक ही नहीं किया अपना अकाउंट, क्यों मेरी कस्टमर की पेमेंट आती रहती है ना, तो मैंने इसलिए
अच्छा, ये नहीं पूछा। अच्छा, चेक ही नहीं किया। हाँ हाँ हाँ। तो जिस दिन रुपए आए थे उस दिन आपको पता लग गया था, बाद में पता चला आपको?
नहीं, मेरे को मैं कल ही पता चल पाया जी।
कल पता चला, रविवार के दिन आपको ये बात पता चली।
हाँ जी। हाँ जी, तो कल ही मैंने रात को ही कॉल कर दी।
तो आपने देखा कि एक दिन पहले ही मुझे रुपए जो हैं ये आ चुके हैं।
हाँ जी।
तो शायद ये भी हो सकता है, हालांकि वो शख्स यहाँ पर मौजूद नहीं है, क्योंकि आपको बता दें जब किसी और के यूपीआई अकाउंट के अंदर पेमेंट हो जाती है, ऐसे कई मामले देखे हैं, हमारे भी परिवार में एक ऐसा ही मामला हुआ था जिसमें पचास हज़ार रुपये किसी को चले गए थे, लेकिन आज तक वो वापस नहीं आए। लेकिन यहाँ पर बता दें क्योंकि फिर प्रयास होता है बैंक से कॉन्टैक्ट करने का कि क्या उसके बारे में कुछ पता लग पाता है, तो इनको भी एक दिन बाद जब इन्होंने चेक किया अपना Google Pay तो उसके अंदर उनतीस हज़ार सत्तर रुपये की रकम जो आपको दिखाते हैं, ये देख लीजिए, उनतीस हज़ार सत्तर रुपये की ये रकम जो कि इनको शनिवार को दोपहर एक बज के सात मिनट पे इन्हें आती है, जबकि ये देख नहीं पाते क्योंकि ये काम पर थे, बिजी थे, और अगले दिन जब ये चेक करते हैं तो इसके अंदर इतनी अमाउंट देखकर आप थोड़े हैरान तो हुए होंगे, इतना अमाउंट कहाँ से आएगा।
हाँ एक बार देख के चौंक गया था सर मैं, इतनी कस्टमर की पेमेंट आनी तो थी नहीं, ये आनी थी दस बारह हज़ार पंद्रह हज़ार आनी थी एक कस्टमर की जी।
हाँ।
मैं देख के उनतीस हज़ार कहाँ से आ गए, एक बार चौंक गया जी मैं।
हम्म हम्म
फिर मैंने फ्रेंड से भी कॉल की, भाई कोई पेमेंट आनी थी क्या सर, इनसे भी कॉल की मुकेश जी से।
हम्म। तो जब आपको इतना अमाउंट आया, आपने इतना बड़ा दिल दिखाया है, आप इतनी बड़ी रकम है, फिलहाल आप डेंटम क्या काम करते हो आप यहाँ पे?
मैं मैं डेंटिंग करता हूँ सर, गाड़ी गाड़ी एक्सीडेंट हो उसको रिपेयर करता हूँ।
डेंटम पेंटिंग का काम करते हैं। वैसे ये उनतीस हज़ार रुपये फिलहाल काम चलाने के लिए तो ठीक ठाक थे कि आप रखना चाहते तो?
नहीं जी नहीं, मैं तो नहीं रखूँ था जी, मैं एक रुपये नहीं रखना चाहता जी।
नहीं रखना चाहते, नहीं रखना चाहते थे, दो महीने खर्चा तो निकल ही जाता।
नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं। नहीं जी, परमात्मा दे रहा जी, हाथ पैर हैं सलामत ठीक ठाक है।
हाँ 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 हाँ। तो यहाँ पर जो है बात करने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर एक और शख्स हैं जी, आप यहाँ पर क्या करते हैं जी?
सर मेरा मैकेनिकल काम है यहाँ पे। हम तीन पार्टनर हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
तो ये मेरा डेंटर है और ये पेंटर है, मेरा मैकेनिकल काम है।
हाँ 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 हाँ।
तो जैसे भी इसके का, इसके खाते में जो भी पेमेंट आई है, इन्होंने मेरे को कॉल किया कि ऐसे कि पेमेंट आनी थी किसी कस्टमर की, तो मैंने बोला कि इतनी पेमेंट किसी की नहीं आनी थी।
हम्म हम्म हम्म
तो कह रहा है कि मेरे खाते में ना उनतीस हज़ार सत्तर रुपये आए हैं।
हम्म हम्म
तो वो मैंने उनको बोला कि किसी की जो नंबर से आए हैं उनको पूछो फ़ोन करके किसका नंबर है या कौन कहाँ से बोल रहा है।
हम्म हम्म हम्म
तो उन्होंने फिर रात को फ़ोन किया उनको, जैसे हम दिन में तो बिजी रहते हैं अपने काम में, तो रात के घर जाके उन्होंने फ़ोन किया तो फिर पता लगा कि उनको कि बजीद का रहने वाला है कोई बंदा, गलती से उनके खाते में ये पेमेंट ट्रांसफ़र हुई है।
हम्म हम्म हम्म। तो बता रहे हैं आज वो आ भी रहे हैं, यहाँ पर आ रहे हैं आज?
जी सर, अभी अभी जस्ट आपसे आने से पहले हम उनको, उनको फ़ोन कॉल किया था, वो कह रहा कि हम दस पंद्रह मिनट में पहुँचता हूँ मैं।
हाँ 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 हाँ।
तो अभी जैसे फ़ोन किया थोड़ी देर पहले, वो कह रहा कि मेरे को थोड़ा टाइम लगेगा, तो मैं पंद्रह बीस मिनट तक आऊँगा मैं। जी।
तो आपने देखा किस तरीके से उनतीस हज़ार रुपये की रकम जो कि आज के समय में, आज के समय में भी कह लें तो एक परिवार का दो महीने का राशन बड़े अच्छे से चल सकता है, खुले से चल सकता है, क्योंकि पंद्रह हज़ार रुपये भी एक महीने के वो रखते तो आराम से अपने कई खर्चे वो निकाल सकते थे। लेकिन यहाँ पर बता दें लोग उम्मीद भी तोड़ देते हैं, क्योंकि इस तरीके से जब पेमेंट किसी को चला जाता है तो उसमें कुछ किया नहीं जा सकता। अगर आप रिपोर्ट भी कर दें तो इतना ज़्यादा आपको जो है उसके अंदर भागदौड़ करनी पड़ेगी, उससे ज़्यादा आपका खर्चा हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है इन्होंने काफ़ी ज़्यादा ईमानदारी दिखाई है और हम उसके लिए उनको भी बधाई देते हैं। और ये आम लोगों से भी कहते हैं, ये मिसाल होती है, क्योंकि आज के समय में कहते हैं ना अच्छे लोग कहाँ बचे हैं, तो ये उन्हीं लोगों में से हैं जिन्होंने ये इस तरीके से उनतीस हज़ार रुपये से उनतीस हज़ार की रकम जो है लौटाने के लिए सोचा। और आप समझ सकते हैं कि ये कोई काम भी ऐसा करते हैं कि ये मेहनत करते हैं, पैसे अच्छे कमा लेते होंगे ये भी, लेकिन यहाँ पर तीस हज़ार रुपये आज के समय में भी ज़रूर जो है आप समझ सकते हैं सौ रुपये कोई किसी के वापस करने के से पहले सौ बार सोचता है कि मुझे क्या ज़रूरत है, मेरे काम आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपसे अपील, इस वीडियो को भी शेयर करें और फिलहाल लोगों से ये भी कहना चाहेंगे कि इस तरीके से आप कमेंट बॉक्स में क्या लिखते हैं हमें ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।
ये सर
तो जैसे मेरे सहयोगी ने आपको बताया कि ये जो व्यक्ति हैं, सर आपका नाम क्या है?
मेरा बलिंदर है मैम।
बलिंदर। तो जैसे इनके अकाउंट में उनतीस हज़ार सत्तर रुपये आते हैं और उनतीस हज़ार सत्तर रुपये और ये उसको पेमेंट वापस भी करते हैं। सर आप उसको Google Pay भी कर सकते थे, पर फिर उन्होंने क्या बोला आपको?
मैंने मैंने मैम कल ही रात बात हुई थी मेरी, रात को ही मैंने खुद ही कॉल किया था, उन्होंने कॉल, उनका कॉल अब तक नहीं आया, नहीं आया था जी।
जी जी जी। जी। कॉल नहीं आया था।
तो मैंने उनको बोला सुबह मिल लो दस बजे दुकान पे आ जाइयो सेक्टर चार में, मैं आपकी पेमेंट दे दूँगा।
जी जी जी।
मैं साथ के साथ भी कर सकता था, तो ऐसे मैंने करना नहीं चाहा जी।
जी जी। जी।
तो जी मैं सबको जागरूक करना चाहता हूँ, किसी का दस रुपये भी खुजे तो उसको लौटा दो, क्या पता किसी की क्या मुसीबत है, कोई गरीब से परिवार से अमीर से।
जी। जी जी। जी जी जी। सर आप महीने कितने पैसे कमाते हैं?
मैम कमा लेते हैं पंद्रह बीस हज़ार।
पंद्रह बीस हज़ार। आप सोच सकते हैं कि जो व्यक्ति पंद्रह बीस हज़ार रुपये कमाता है और उसके अकाउंट में अचानक से उनतीस हज़ार सत्तर रुपये आ जाते हैं, और फिर भी ईमानदारी देखिए कि आजकल इतनी ज़्यादा ठगी हो रही है, लोग ठगी के बहाने सोचो आ, मतलब जात तो ही किसी के चैन छीन लेते हैं, चोरियां करते हैं, डकैती करते हैं, तरह तरह के जो तरीके हैं वो अपनाते हैं। फिर भी इनकी आप ईमानदारी देख सकते हैं कि किस तरह से ये पंद्रह से बीस हज़ार रुपये कमाते हैं महीना के, और वो फिर भी अपनी ईमानदारी दिखा के उस बंदे को पैसे वापस करना चाहते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो शेयर करें ताकि आप भी जागरूक हो सके कि ऐसे ईमानदार लोग आज भी हमारे देश में, आज भी Karnal में हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो शेयर करें। IBN24 साक्षी धीमान Karnal से।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।